Hello friends, welcome to our channel. Friends, बात करेंगे UP POLICE 49568 और ये डेडिकेटेड वीडियो पीएससी कैंडिडेट से रिलेटेड होने वाला है। फ्रेंड्स, बात करेंगे आपके jtc प्लस आरटीसी से रिलेटेड और आप सभी को इस वीडियो में बिल्कुल आधिकारिक जानकारी दी गई है और हमने कोशिश किया है कि अभी जो भी रिसेंटली जो भी हो रहा है, क्या प्रक्रिया है, और हमने दो वाहिनियों से बात किया। एक आपका वाहिनी है चौवालीसवीं वाहिनी मेरठ और आपका जो दूसरा वाहिनी है वो है चौंतीसवीं वाहिनी। तो वहाँ अभी क्या प्रक्रियाएं हैं, ठीक है, आपको इस वीडियो में चलिए हम आ, कोशिश करेंगे कि ऑडियो भी इस वीडियो में इंक्लूड कर दिया जाए, क्योंकि आप सभी को आ, जो भी है प्रूफ चाहिए होता है। तो चलिए सुन लीजिएगा और हम चाहेंगे कि आप उसी से कंफर्मेशन कर लें, क्योंकि देखिए जब चौवालीसवीं वाहिनी की बात की जा रही है तो वहाँ से हमें ये इन्फॉर्मेशन मिली। अगर आदेश की बात की जाए तो फ्रेंड्स उनका कहना है कि अभी जो प्रक्रिया है यही चल रही है कि मतलब jtc की जो प्रक्रियाएं होती है कि आपकी आमद हो जाती है और आपको वहीं एक मंथ तक जो भी है कराया जाता है और अकाउंट से रिलेटेड प्रक्रियाएं होती हैं। तो अब पीएससी में ये है कि आदेश क्या होता है कि आपकी आमद हो जाए, आप सुबह आए फिर शाम को अपने घर चले जाएं। तो क्या आदेश होता है, इसका इंतज़ार किया जा रहा है। चलिए हम सिंपली ऑडियो सुनवा देते हैं। सबसे पहले चौवालीसवीं बटालियन की, उसके बाद से चौंतीसवीं बटालियन की सुनेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फॉर मोर अपडेट। और ये वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है फ्रेंड्स, आप लाइक कर सकते हैं, ठीक है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। चलिए लेट्स
सारक्षर सर जय हिंद चवालीस कंट्रोल रूम सारक्षर
हेलो सर नमस्ते।
जी नमस्ते।
सर आपसे एक इन्फॉर्मेशन चाहिए थी पीएससी ट्रेनिंग से रिलेटेड।
जी कौन साहब बात कर रहे हैं?
सर ये पूछना है जैसे अभी रिसेंटली उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ की भर्ती प्रक्रिया चल रही है जिसमें सिविल वालों की ट्रेनिंग हो रही है। तो सर जो वाहिनी है तो आपको बस इतना मतलब कि पीएससी कब तक उनकी jtc या फिर आरटीसी हो सकती है?
जी। जी।
कुछ
पहले आप कृपया अपना परिचय दीजिए, आप कौन साहब बात कर रहे हैं?
सर हम एक यूट्यूब चैनल से बोल रहे हैं और बस आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए थी क्योंकि कैंडिडेट परेशान है कि आचार संहिता लागू हो जाएगा तो पता नहीं हमारी ट्रेनिंग होगी कि नहीं होगी और 2018 से हम इंतज़ार कर रहे हैं।
मैडम इसके संबंध में हमारे पास कोई अभी ऑफिशियली न्यूज़ नहीं है। और कैंडिडेट उनके पास कुछ भी न्यूज़ होती है वो फॉरवर्ड कर सकते हैं।
अच्छा।
हम कोई भी न्यूज़ अफवाह के रूप में नहीं चला सकते, है ना?
हाँ सर वैसे
हम तभी हम तभी बोलेंगे जब हमारे पास कोई ऑफिशियली न्यूज़ होगी।
क्योंकि सर आ, मेरठ से रिलेटेड आ रही थी कि वहाँ कहा जा रहा है कि 26 दिसंबर से जो है जे टी सी मतलब स्टार्ट है jtc. तो कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन?
जी जी हो सकता है, लेकिन कोई कंफर्म इंफॉर्मेशन नहीं है हमारे पास अभी।
अभी कंफर्मेशन नहीं है।
जी जी। हो सकता है, हमारे पास भी कैंडिडेट जो हमसे रिलेटेड है, हमारी वाहिनी से रिलेटेड है, सबके फ़ोन आते हैं, उनको बताते हैं कि थोड़ा सा देरी और करो, जब इतने दिन से इंतज़ार किया है। क्योंकि प्रोसीजर चल रहा है, लेकिन कंफर्मेशन के रूप में हम कोई टाइम या डेट नहीं बता सकते कि तब के लिए चल रहा है। अलग अलग वाहिनियों में अलग अलग चल रहा है। लखनऊ से कुछ न्यूज़ आ रही है कि कुछ bank Account उन्होंने खुलवाने शुरू कर दिए हैं इस तरह के।
हाँ सर हाँ सर ऐसी ऐसी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आ रही हैं जो कि
हाँ हाँ। तो हर वाहिनी का अपना एक अलग सेटलमेंट है, अलग अधिकारी हैं, सबका सेटलमेंट अलग है।
अच्छा।
अगर आदेश कोई होगा इस तरह का तो टेम्परेरी व्यवस्था के रूप में एक किसी कभी भी बुला लेंगे। अब ये क्लियरेशन नहीं हो पा रहा कि टेम्परेरी व्यवस्था में बुलाया जाए इनको या परमानेंट, जैसे jtc का रूल है कि आमद करा दी, यहीं रहना, यहीं सब कुछ यहीं है।
हाँ ओके। हाँ हाँ।
वो इससे पहले भी दो बैच निकल चुके हैं, उनमें जब प्रेशराइज हो जाते हैं भर्ती बोर्ड या कोई भी शासन, तो वो टेम्परेरी व्यवस्था लागू करा सकते हैं।
हाँ।
जैसे पहले सुबह को आते हैं, शाम को चले जाते हैं, तो उसमें तो किसी भी वाहिनी के लिए कुछ लगता ही नहीं है।
हाँ सर।
आदेश करेंगे अगले सुबह बुला लेंगे। उसमें ऐसा भी नहीं है कि कोई आज आ रहा कल आ रहा, उसमें थोड़ी सी मतलब छूट दी जाती है काफी हद तक।
हाँ सर। हाँ।
तो ऐसा नहीं है, अगर कोई लगेगा इस तरह का कुछ चल रहा है टेम्परेरी व्यवस्था, उसमें कभी भी आदेश हो सकते हैं इनके, लेकिन अभी कोई क्लियरेशन नहीं है हमारे पास कि हम बताएं भाई तब तक इनका आ रहा है।
अच्छा sir, thank you thank you so much sir for information.
Okay, most welcome.
Control room से रमन त्रिपाठी।
हाँ हेलो सर नमस्ते।
नमस्ते, बोलिए।
सर हमें पीएससी ट्रेनिंग से रिलेटेड आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए थी।
क्या बताइए?
सर अभी हाल ही में यूपीपी उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ जो भर्ती हुई तो तो सेकेंड बैच जा चुकी है जो सिविल की थी। तो बस आपसे ये पूछना था कि चौंतीसवीं बटालियन जो है इसमें पीएससी की जो jtc है या फिर आरटीसी से रिलेटेड कब तक
अब जनवरी में, जनवरी में।
जनवरी में होगी सर?
हाँ।
तो फ्रेंड्स, अब आप ये दोनों ऑडियो I hope कि सुन चुके हैं और आप खुद अब अंदाज़ा लगा लीजिए कि क्या प्रक्रियाएं और आपके सामने बिल्कुल लाइव बातचीत की गई है, ठीक है। और जो भी अभी बटालियन से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है वो ही आप सभी को दी जा रही है। आपने देखा चौरासी बटालियन में अभी ये आदेश, मतलब ये सोचा जा रहा है कि इनको टेम्प्रोरी रखा जाए या फिर परमानेंट, यानी कि जैसे jtc जैसे सिविल का हुआ कि उनको एक मंथ के लिए वहीं रख लिया गया। तो ये चल रहा है कि जो भी पीएससी कैंडिडेट हैं सुबह आएँ, शाम फिर से अपने घर जाएं, ये प्रक्रिया रहेगी, या फिर इनको भी रहने खाने पीने की सारी व्यवस्थाएं जो है वहीं रखी जाए। तो इससे रिलेटेड अभी तक कोई डेट नहीं आई है। बाकी फ्रेंड्स फ़िलहाल अभी जो भी जनवरी बोला जा रहा है और एक नोटिस भी आपने देखा होगा, ये ओनली जो भी है अभी आप कह सकते हैं प्रेडिकेट किया जा रहा है, एक जताया जा रहा है कि हो सकता है, लेकिन कब तक होगा अभी किसी को नहीं पता है। समझ रहे हैं ना, किसी को नहीं पता है क्योंकि आदेश भी अभी तक जारी नहीं किया गया है। आदेश जारी में कि ये कहा गया है, आपने सुना भी कि प्रक्रियाएं स्टार्ट हैं, आदेश की भी प्रक्रियाएं चल रही हैं। जैसे ही आदेश होता है और जो भी वाहिनियां हैं अलग-अलग अपना कार्य कर रहे हैं और जो भी आदेश होगा बुला लिया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और आप सभी को पता ही है कि सेकेंड बैच पाँच तारीख को उनका पीओपी समाप्त हो जाएगा, यानी कि इससे पहले आपका जाना कंफर्म है। इससे पहले आपका जाना आपके हाथों में ज्वाइनिंग लेटर हंड्रेड परसेंट होगा, इसको लेकर आप सभी बिल्कुल परेशान मत होइए। इससे पहले आपकी jtc लिस्ट आ जाएगी। आपको क्या लगता है पाँच जनवरी के बाद ही सारी प्रक्रिया होंगी? नहीं, अभी जो प्रक्रिया होगी वो सब कुछ इससे पहले ही होगी। तो फ्रेंड्स अब आप ज़्यादा परेशान मत होइए। सबसे पहली बात, आचार संहिता से आपके ट्रेनिंग पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये आपकी बहुत पुरानी भर्ती है, नई भर्ती तो है नहीं कि भैया इफेक्ट पड़ जाएगा, हम क्या करें क्या नहीं करें। ठीक है, अभी आप अगर अभी से तैयारियों में लग जाओ, तैयारी क्या ही करना, फिर भी जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, है ना, जो भी इम्पोर्टेंट सामान है और bank Account से रिलेटेड, तो आप चिंता ही फिक्र ही मत करिएगा, क्योंकि जो भी bank Account की प्रक्रियाएं होती हैं, वो चाहे सैलरी अकाउंट हो या फिर कुछ भी, आप सभी को वहीं खुलवा लिया जाएगा, वो चाहे आपका एसबीआई हो, एचडीएफसी बैंक हो या फिर एक्सिस बैंक हो। ठीक है, किसी में भी अब खाता खुलवाया जा रहा है, जिस भी बैंक की मांग हो आपकी, कोई दिक्कत नहीं है। तो वो प्रक्रिया तो वहीं हो जाएगी। बाकी रही सामान को लेकर, तो एक बक्सा ले लीजिएगा और ओनली उसमें जो भी इम्पोर्टेंट है, मतलब घर से लाद कर अपने सर पर नहीं लेकर जाना है, वहाँ सब कुछ मिलेगा आप सभी को। ठीक है, तो जो भी है आप थोड़ा पैसा लेकर जाइएगा और मेस का भी पैसा लगता है। तो अभी ये प्रक्रिया रहेगी कि टेम्प्रोरी हो है या फिर परमानेंट होगा पीएससी कैंडिडेट्स का। तो कोई भी आदेश जारी होता है तो आप सभी को इस चैनल पे ज़रूर प्रोवाइड की जाएगी। आई होप कि फ्रेंड्स अब आप ज़्यादा परेशान नहीं होंगे। आगे कोई भी अपडेट आता है, देखिए हम भी कह सकते हैं कि आपकी जनवरी बीस दिसंबर से स्टार्ट है पंद्रह, लेकिन इससे हम गुमराह करके हमें फ़ायदा भी क्या मिलेगा, कुछ मिलेगा? तो फ्रेंड्स जो भी था, हो सकता है कि आपकी प्रक्रिया, और हमने कहा कि दिसंबर में बिल्कुल स्टार्ट होगी। जी हाँ, क्योंकि jtc लिस्ट आपकी आनी है, आपकी जो भी अलॉटमेंट की प्रक्रिया है उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आनी है, तो सब कुछ दिसंबर में ही तो होगा, जनवरी में थोड़ी होगा। तो बाकी आप सभी प्रिपेयर रहें और कोई भी अपडेट आता है तो आप सभी को इस चैनल पे ज़रूर प्रोवाइड किया जाएगा। और फ्रेंड्स जो भी आपके दोस्त फ्रेंड्स हैं, आप जिस भी ग्रुप में हैं, हम आशा करेंगे कि आप शेयर कर दीजिए। बाकी फ्रेंड्स अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। Thanks for watching, take care.